दर्षकों वास्तु सास्त्र में कनेर के पेड़ को मा लक्षमी के साथ सा भगवान विश्नु का प्रिय कहा जाता है। वास्तु सास्त्र में कनेर की पोदे को घर के लिए कापी सुब माना गया है। कनेर में साक्षाथ भगवान बसते हैं। कनेर का पेड़ दो तरह का होता है सफेद फूलो वाला कनेर और पीले फूलो वाला कनेर सास्त्रों में कहा गया है सफेद फूलो वाले कनेर का पेड़ मालक्षमी को प्रिय है और पीले फूलो वाले कनेर के पेड़ पर साक्षात विश्नु वगवान बसते हैं जिस तरह कनेर का पेड पूरे साल फूलों से भरा रहता है उसी प्रकार इसे घर में लगाए जाने से पूरे साल घर में धन का आगमन रहता है कनेर का पुदा मन को सांत रखता है और वाता उनको सकारातमता लाता है सफेद कनेर के फूलों को मा लक्षमी जी की पूजा में रखा जाये तो लक्षमी मा परसन होकर जातक के घर में टगर जाती है वहीं अगर कनेर के पिले फूलों से वगवान स्री हरी की पूजा करने पर पारिवारी कुजाली आती है दन संपत्ती बढ़ती है और मांगलिक काम में रुकाउटे नहीं आती काम बनते चले जाते हैं ध्यान रखें यूतो कनिर का पोदा कई बीमारियों और औस्टियों के रूप में काम आता है लेकिन इसके फूल और बीच जहरले होते हैं इसलिए इसे घर के अंदर लगाने की बजाए घर की सिमा से बाहर या आंगन में ऐसी जगर लगाना चाहिए ताकि बच्चों की पहुंच से दूर रहे अगर दर्सकु जानकारे अच्छी लगे हो तो चैनल को गंटे एक इनके साथ जरू सब्सक्राइब करें